वेलकम दोस्तों, मैं Tousif Tagale आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत करता हूं। और आज हम देखने वाले हैं हमारे इस सब्जेक्ट का पहला यूनिट जो कि है प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड। तो बेटा ये जो चैप्टर है ये इस एफएम सब्जेक्ट का बेसिक है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अगर किसी भी घर का अगर कंस्ट्रक्शन होता है तो सबसे स्ट्रांग किसी भी घर का क्या होना चाहिए, उसका बेस होना चाहिए। अगर बेस स्ट्रांग होगा तो बिल्डिंग स्ट्रांग होंगी, अदरवाइज अगर आपका बेस स्ट्रांग नहीं होगा तो आपका बिल्डिंग गिर जाएगा। तो बेटा ये चैप्टर आपको इसीलिए नहीं पढ़ना है कि ये पेपर में इंपॉर्टेंट है या फिर इसके ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पर इसीलिए आपको पढ़ना है क्योंकि ये अगर चैप्टर आपका अच्छे से होगा तब जाके आप आगे के चैप्टर्स काफी अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि ये जितने भी प्रॉपर्टीज है वो कंटिन्यूअसली पूरे सिलेबस में चलते रहना है। यहां आप बहुत सारे प्रॉपर्टीज पढ़ोगे, डेंसिटी पढ़ोगे, वेट डेंसिटी पढ़ोगे, ऐसे काफी सारे प्रॉपर्टीज पढ़ोगे जो कि इस पूरे सिलेबस में कंटिन्यूअसली चलते रहेंगे। और जैसे मैंने आपको पहले चैप्टर में जब मेरा इंट्रोडक्शन लेक्चर आया था, मैंने आपको एक बात कही थी कि एफएम एक इतना मजेदार सब्जेक्ट है, तो आप सभी को ऐसा लगेगा सर हमको तो कोई तो सब्जेक्ट मजेदार लगता नहीं है, हम तो ऐसा सोचते हैं पढ़ने के लिए, पर जैसे पढ़ने बैठते हैं नींद आ जाती है। पर बेटा मैंने आपको वादा किया था कि आपको ये सब्जेक्ट काफी मजेदार होगा। बस मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आप मेरा वीडियो एंड तक देखिए, आपको ये सब्जेक्ट फील होना स्टार्ट हो जाएगा। बस अब मैं जोक नहीं कर रहा हूं बेटा, बस आप मेरा ये आधे घंटे का लेक्चर आप ठीक से देखिए, आपको वीडियो के एंड में ये जो सब्जेक्ट है ये फील होना स्टार्ट हो जाएगा और आपको काफी मजा आना वाला है। ओके, तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे पहले चैप्टर के ऊपर। तो उससे पहले बेटा देखिए, हमारे सब्जेक्ट का नाम है Fluid Mechanics. हमारे सब्जेक्ट का नाम क्या है? Fluid Mechanics. तो सबसे पहले देखिए, अगर कोई भी अगर आपको आपका नाम पूछता है, आपकी पहचान होती है, तो Fluid Mechanics में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? तो डेफिनेटली फ्लूइड। आपको पहले प्रैक्टिकली ये बताते आना चाहिए। और बार-बार मैं आपको कह रहा हूं कि आप हर एक चीज मजे से पढ़िए, अप्लाई करके पढ़िए, तो आपको काफी मजा आएगा एफएम का सब्जेक्ट पढ़ने में। ट्रस्ट मी, ये काफी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। तो चलिए हम देखते हैं सबसे पहले कि बेसिकली फ्लूइड का मतलब क्या होता है। तो चलिए देखते हैं हम फ्लूइड का मतलब क्या होता है। तो मुझे एक बात बताइए बेटा, यहाँ पे बैठे आप जब वीडियो देख रहे हो तो आप सभी क्या सोचते हो? फ्लूइड। फ्लूइड का मतलब क्या? तो पानी। Fluid means water.
ऐसे नहीं है बेटा। या फिर अगर आपको किसी ने पूछा कि भाई फ्लूइड क्या है, तो आप कहते हो भाई जो बहता है वो पानी है। और अगर आप काफी किताबें अगर पढ़ते हो, अगर आप आपका डेफिनेशन अगर देखो तो डेफिनेशन भी किताबों में यही लिखा है, जो बहता है वो पानी है, सिर्फ उसको इंग्लिश में कहा गया है कि the substance that flows is fluid. पर ऐसे नहीं है बेटा, आपको पहले बेसिक पता होना चाहिए कि फ्लूइड का प्रैक्टिकल मतलब क्या होता है करके, ठीक है। तो ये तो चलो मैं मानता हूं कि जो बहता है वो पानी है, पर पानी ही फ्लूइड है ऐसा थोड़ी है। फ्लूइड में काफी सब्सटेंसेस आते हैं। तो इसका बेसिक आइडिया क्या है कि फ्लूइड का मतलब क्या होता है। तो बेटा देखिए, फ्लूइड का मतलब ये होता है बेटा, आप एक काम करिए, आप आपके आसपास में कोई भी एक सॉलिड ले लीजिए, कोई भी सॉलिड, कोई भी एक बॉक्स ले लीजिए, आपका कैलकुलेटर ले लीजिए, कोई भी सॉलिड ले लीजिए, या फिर एक काम करिए, आप, आप भी एक सॉलिड ही है, आप एक काम करिए, आप आपके कैलकुलेटर को फोर्स अप्लाई करिए, एकदम बस ऐसे एक बारीक, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये मेरा बोर्ड है, ये भी एक सॉलिड है, मैं देखिए यहाँ पे एक ऐसा फोर्स अप्लाई करता हूँ, अगर मैं यहाँ अगर ऐसा एक छोटा सा फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ तो ये बॉडी डिफॉर्म हो रही है क्या, ये अपना शेप चेंज कर रहा है क्या, नहीं कर रहा है। आप चाहे तो आपके कैलकुलेटर में ऐसे उंगली से फोर्स आप अप्लाई करके देखिए, वो डिफॉर्म होता है क्या, वो नहीं डिफॉर्म होता है बेटा। आप उसको डिफॉर्म करना चाहे नहीं कर सकते हो, आप उंगली से फोर्स अप्लाई करके देखिए, नहीं कर सकते हो। पर आप एक काम करिए, आप ग्लास भरकर पानी लेकर आइए, और ग्लास भरकर पानी लेकर आने के बाद उसके ऊपर जस्ट आप ऐसे फिंगर से थोड़ा सा एक ड्रॉपलेट डालिए टेबल पे, और ऐसा उंगली से एक छोटा सा पॉइंट रखिए, बस उस पर ऐसे टच करिए, तो देखिए वो फ्लूइड अपना शेप चेंज करता है क्या नहीं करता है। करता है ना बेटा? चाहिए तो प्रैक्टिकली करके देख लीजिए आप, आप एक, एक बूंद पानी डालिए कौन से भी टेबल पे, या आप ग्लास से पानी लाइए, उसको जस्ट एक ऐसा टच करिए पानी के ऊपर, वो डिफॉर्म हो जाएगा, वो अपना शेप क्या करेगा, चेंज कर लेगा। ऐसा आपने बहुत बार देखा भी होगा, बड़े से आप समंदर में या तालाब में जाते हो, आप खेलने जाते हो, आप ऐसे पत्थर मारते हो, अब पत्थर इतना सा, समंदर इतना बड़ा, उसमें भी अगर आप पत्थर फेंक कर मारते हो तो पूरा फ्लूइड क्या होता है, इधर उधर क्या हो जाता है, डिफॉर्म हो जाता है, डिस्प्लेस्ड हो जाता है। वही सोचिए, आपके पास अगर कोई भी सॉलिड है, ग्राउंड है, कैलकुलेटर है, कोई भी एक सॉलिड लीजिए, उसको आप फोर्स अप्लाई करके देखिए, आपके घर के जो वॉल है उसको ऐसे फोर्स अप, वो डिफॉर्म होता है क्या? वो डिफॉर्म नहीं होता है। तो फ्लूइड का एक्चुअल मतलब ये होता है कि अगर आप छोटे से फोर्स से अगर किसी भी बॉडी को डिफॉर्म कर लो तो उसको आप कहते हो फ्लूइड। कितना भी छोटा फोर्स अप्लाई करिए, अगर वो डिफॉर्म हो जाएगा तो वो फ्लूइड है। इसीलिए तो बेटा अगर आप पानी को कप में भरते हो तो वो कप का शेप लेता है, अगर आप उसको ग्लास में भरते हो तो ग्लास का शेप लेता है, आप बकेट में भरते हो बकेट का शेप लेता है। क्यों? क्योंकि आपको थोड़ी, आप बकेट में एक काम करिए, आप बकेट में कोई सॉलिड डाल के देखिए, आप बकेट में कोई सॉलिड डाल के उसका शेप लेने को बोलिए, आप एक काम किए, आप तुम्ही वीट घेऊन या आणि वीट बकेटमध्ये तुम्ही टाकून बघा, तर कधीच असं होणार नाही बेटा का जे बकेटचं शेप आहे ते वीट घेऊन गेले, हे पॉसिबलच नाही. का बरं? कारण की ते सॉलिड है. पर आप एक काम करिए, आप कोई भी एक लिक्विड ले लीजिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप वाटर ले लीजिए, कोई भी एक लिक्विड ले लीजिए, आप बकेट में डालिए, कप में डालिए, किसी में डालिए, वो अपना शेप ले ले रहा है. शेप इसीलिए ले रहा है बेटा क्योंकि वो डिफॉर्म हो रहा है. शेप लेने का मतलब ये होता है कि उसने अपना शेप चेंज करना चाहिए, डिफॉर्म होना चाहिए. तो बेटा जो भी चीज डिफॉर्म होती है इजीली उसको हम क्या कहते हैं? फ्लूइड. तो पहले तो ये ठीक है, जो बहता है वो पानी है. The fluid is the substance that flows. इसको सिर्फ आप इंग्लिश में कहिए, fluid is the substance that flows. पर बेटा उसके आगे आपको ऐसा लिखना चाहिए जिससे आपका एग्जामिनर इंप्रेस हो जाए कि भाई fluid is the substance that flows and deforms under the action of smallest force. वो अपना शेप चेंज कर लेता है कितना भी आप छोटा फोर्स अप्लाई करिए. तो इससे अब आपका कंफ्यूजन ये क्लियर हो जाएगा. आप एक काम करिए, आप तेल लेते हो, आपके सरों पे लगाते हो, तो जब आप तेल लेते हो आपके पाम पे, आपके हथेली पे, तो आपके हथेली का शेप ले लेता है, तो वो भी तो डिफॉर्म हो रहा है, तो वो भी क्या हो गया, एक फ्लूइड हो गया. आप इमेजिन करिए अभी आप बैठे हो, आपके आजू बाजू में अभी फैन की हवा फ्लो हो रही है, एयर आपके बॉडी पे फ्लो हो रहा है, तो एयर जब आपके बॉडी पे फ्लो हो रहा है तो डेफिनेटली एयर अपना शेप चेंज कर रहा है ना बेटा. अगर एयर शेप नहीं चेंज करता तो आपको जाके लग नहीं जाती एयर, पर एयर आपके बॉडी से ऐसे फ्लो होके निकल जाती है. क्यों निकल जाती है? क्योंकि वो अपना शेप क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है. फोर्स तो आप अप्लाई नहीं कर रहे हो, फिर भी एयर आपके पास आता है, अपना शेप चेंज करके निकल जाता है. यानी छोटे से फोर्स से वो भी अपना शेप क्या करता है, चेंज करता है. तो इसीलिए आज के बाद आप क्लियर रख लीजिए, पानी का मतलब ही फ्लूइड नहीं होता, एयर भी एक फ्लूइड ही है और लिक्विड भी एक फ्लूइड ही है. कि अगर आप देखो तो कोई भी सब्सटेंस का आप तीन पार्ट में डिवाइड करते हो. अगर आप कोई भी सब्सटेंस देखते हो तो उसको आप तीन पार्ट में डिवाइड करते हो. तीन ही फेज होता है, एक होता है सॉलिड, लिक्विड और गैसेस. किसी भी सब्सटेंस को अगर आप देखते हो तो वो तीन ही फेज में एग्जिस्ट करेगा. एक तो वो सॉलिड में करेगा, लिक्विड में करेगा या फिर गैसेस में करेगा. तो बेटा सॉलिड एक ऐसी बॉडी होती है जिसको फोर्स अप्लाई करोगे डिफॉर्म हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कोई स्ट्रॉन्ग, uh, सॉलिड्स होता है. पर जो लिक्विड और गैसेस होते हैं वो आप कितना भी छोटा सा फोर्स अप्लाई कर दीजिए वो अपना शेप चेंज कर लेते हैं. तो ये हो गया आपका, समझ गया बेटा काफी अच्छे से. तो इसके बाद आप प्रैक्टिकली याद रखिए कि फ्लूइड का मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि एक ऐसी बॉडी जो कि फ्लो होती है, पर फ्लूइड का मतलब एक ऐसी बॉडी जो फ्लो तो होती है पर छोटे से छोटे फोर्स में खुद का शेप क्या करता है, चेंज करता है. तो मैंने आपको कहा था कि Fluid Mechanics मैं आपको फील करवाऊंगा बेटा, तो आप चाहो तो अभी यहाँ पे लाइव आप फील करके देखिए. आप ग्लास में पानी को डाल के देखिए, अब आपको वहां एफएम दिखेगा. आप तेल जब अपने हाथ में लोगे वहां भी आपको एफएम दिखेगा. क्यों? क्योंकि वो अपना शेप क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है. तो याद रखिए लिक्विड और जो गैसेस होते हैं वो किस में आते हैं, फ्लूइड में आते हैं. कोई भी लिक्विड आप ले लीजिए वो सारे आ जाएंगे आपके फ्लूइड में. आपका टूथपेस्ट ले लीजिए, वाटर ले लीजिए, ऑयल ले लीजिए, ग्रीस ले लीजिए, एयर ले लीजिए, ये सब किसमें आता है? फ्लूइड में। ओके, तो ये हो गया एक बेसिक आइडिया कि फ्लूइड का मतलब क्या होता है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, इसका डेफिनेशन भी काफी अच्छे से सिस्टमैटिक मैनर में लिख लेते हैं, क्योंकि हम लोग कुछ ऐसा लिख रहे हैं जो कि फ्लूइड बुक से थोड़ा हटकर है। क्योंकि जब तक बेटा जब हम हटकर लिखेंगे नहीं तो हम हटकर मार्क्स कैसे लेंगे, तो इसलिए हमको हटकर क्या लिखना है, तो पहले तो वो लिखना है जो बहता है वो पानी है, कि fluid is a substance which has capacity to flow, जो बहता है वो पानी है, and deforms under smallest force. आप कितना भी छोटा सा फोर्स अप्लाई करिए, अगर ज्यादा अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली होगा ही, पर आप कितना छोटा भी अप्लाई करोगे तो भी वो बॉडी क्या हो जाएगा, डिफॉर्म हो जाएगा, and deforms under smallest forces. तो ये हो गया बेटा फ्लूइड। तो चलिए आप फटाक से एक बार वीडियो को पॉज करके ये डेफिनेशन नोट कर लीजिए, और इसके बाद आप हमेशा फील करके याद रखिए कि फ्लूइड में सिर्फ वाटर ही नहीं होता, लिक्विड भी फ्लूइड ही होता है और गैसेस भी फ्लूइड होता है। पर अब मेरी एक बात आप सभी लोग अच्छे से सुनिए, जब आप Fluid Mechanics पढ़ते हो तो बेटा वैसे तो एयर और लिक्विड दोनों फ्लूइड के अंदर आता है, पर आपका फोकस आपके सिलेबस में सिर्फ लिक्विड पे होना चाहिए। किस पे होना चाहिए? लिक्विड पे, क्योंकि एयर जो है वो भी एक फ्लूइड ही है, पर नॉर्मली आपका सिलेबस एयर पे कभी फोकस नहीं होता। आपका जो सिलेबस होता है वो सिर्फ किस पे फोकस होता है? लिक्विड्स पे फोकस होता है। समझ में आया बेटा? चलिए तो अब बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट स्लाइड पे और नेक्स्ट डेफिनेशन पे।
तो बच्चों लेक्चर को आगे कंटिन्यू करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट सिर्फ आप लोगों के लिए यहाँ पे मैं करना चाहता हूं। My dear friends, हमारा एक ऐप है दोस्तों जिसका नाम है Vivekanand Engineering Academy. ये ऐप का जो लिंक है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर इस ऐप को आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोगों को हमारा पढ़ाना पसंद आ रहा है दोस्तों तो इस ऐप को आप लोग जरूर डाउनलोड करिए, जहां पर जाके आप और भी सब्जेक्ट्स के डेमो लेक्चर देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि थर्मोडायनेमिक्स के अलावा Fluid Mechanics and Machinery, strength of material के भी डेमो लेक्चर आप लोग वहां पे देख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। और अगर आप लोगों को जो है, अ, लेक्चर पसंद आ रहा है ना, तो आप उस कोर्स को भी परचेस कर सकते हैं, जहां पर आपको thermodynamics, Fluid Mechanics and Machinery and strength of material का पूरा कोर्स मिल जाएगा, जिसका प्राइस हमने काफी कम रखा है दोस्तों, नियरली 500 रुपीज उसका प्राइस है दोस्तों। लेकिन हाँ, ये एक ऑफर चल रहा है टिल फिफ्टींथ जुलाई, उसके बाद प्राइस वहां पे इंक्रीज हो जाएगा। ओके, चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम इस लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है।
अब हमने ये तो पढ़ लिया मैंने आपको कहा था सब्जेक्ट को हम फील करेंगे। हमने ये तो पढ़ लिया कि Fluid Mechanics में पहला जो वर्ड है फ्लूइड का मतलब क्या होता है। अब फिर भाई हमारे सब्जेक्ट का नाम है Fluid Mechanics, तो भाई बेसिकली Fluid Mechanics का मतलब क्या होता है, है ना। तो चलिए हम देखते हैं Fluid Mechanics का मतलब क्या होता है, सब्जेक्ट का मतलब क्या है। तो चलो फ्लूइड तो हमने पढ़ लिया। अब बेटा देखिए इसका नेक्स्ट वर्ड क्या है, हम इसको तोड़ तोड़ के करते हैं। अगर हम तोड़ तोड़ के करेंगे तो काफी आसानी से समझेगा। जैसे कि आप पिज्जा खाते हो, पिज्जा आपको पूरा सर्कुलर दे दीजिए और आपको बोलिए पूरा एक बार में खा लो, तो आपको खाया जाएगा क्या? नहीं जाएगा। उसको आप तोड़ तोड़ के पीसेस में खाओगे तभी मजा आएगा। वैसे ही बेटा आप इसको तोड़ के पढ़िए, जब तोड़ के पढ़ोगे तो काफी मजा आएगा। तो फ्लूइड तो समझ गया, अब बढ़ते हैं मैकेनिक्स पे। तो बेटा याद रखिए हमेशा हमेशा अपने पूरे Diploma Engineering लाइफ में हमेशा याद रखिए, मैकेनिक्स का बस एक ही मतलब होता है फोर्स। मैकेनिक्स का मतलब क्या होता है? फोर्स। वो आगे पीछे जो भी आप डेफिनेशन में लगाते हो प्रैक्टिकली बस इतना याद रखिए, मैकेनिक्स का मतलब होता है फोर्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल अब मैंने फोर्स तो कह दिया, पर फिर भी आप कहोगे सर नहीं यार हमको समझ गया फोर्स वोर्स, पर प्रैक्टिकली हम नहीं समझ पा रहे कि फोर्स, अ, यानी आप क्या कहना चाह रहे हो। तो आप एक काम करिए, अभी आप बैठे हो, कहाँ बैठे हो आप? अब जब मेरा वीडियो देख रहे हो आप किसी बेड पे बैठे होंगे, आप टेबल पे बैठे होंगे, बैठे हो तो जैसे कि आप हो गए, हो गए बेटा, आपका कोई ना कोई वेट होगा, जो what ever it में भी, जैसे कि आप, अ, फिफ्टी के जी होगा। मैं काम करता हूँ वेट को न्यूटन में लेता हूँ, अ, वैसे तो आपका वेट तो केजी में होता है, मैं न्यूटन में लेता हूँ, मल्टीप्लाई बाय टेन करना पड़ेगा मुझे पता है, पर अभी के लिए बस एग्जाम्पल समझने के लिए मैं एक वेट ले लेता हूँ, ये सपोज पचास न्यूटन। आप बैठे हो टेबल पे, तो आप किसी ना किसी सरफेस पे बैठे हो बेटा, है ना। अब आप क्या करोगे, इसका आप एफबीडी बना लो। एफबीडी का मतलब बस इतना सिंपल है, फोर्सेस दिखाना है। ये मैकेनिक्स में आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा, पर कोई बात नहीं, अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो मैं बताता हूँ। आपको सिर्फ क्या करना है, इस पे फोर्सेस दिखाना है, उसी को आप एफबीडी कहते हो। तो कौन से कौन से फोर्स है मुझे एक बात बताओ। ये जो पचास न्यूटन तो वेट है, वेट कहाँ होता है? नीचे। वेट कहाँ होता है? नीचे। अब मुझे एक बात बताइए बेटा, अगर वेट नीचे होता है तो अगर आप किसी बॉडी में फोर्स अप्लाई करते हो तो आप तो मूव होने चाहिए, तो इस हिसाब से आपके वेट की वजह से आप गिर जाने चाहिए, पर आप क्यों नहीं गिरते हो? क्योंकि आप भी आप चेयर पे बैठे हो, तो डेफिनेटली आपका वेट जब नीचे है तो चेयर कोई ना कोई फोर्स ऊपर अप्लाई करता होगा, है ना। तो उसको हम कहते हैं रिएक्शन, है ना। और एक है बाबा, उन बाबा का नाम है न्यूटन। भाई वही एक ऐसा बंदा है जिसके होने की वजह से हमको बड़ी तकलीफ हो गई आज तक। तो उसने कहा है अपने तीसरे लॉ में कि एक्शन और रिएक्शन क्या होता है, सेम होता है। तो जितना वेट नीचे होगा उतना ही रिएक्शन होगा। अब आप ऑब्जर्व करिए, पचास नीचे है, पचास ऊपर है, तो टोटल क्या हो रहा है? जीरो। टोटल क्या हो रहा है? जीरो। इसीलिए अभी आप रेस्ट पे हो, इसीलिए आप किसमें हो? रेस्ट में हो। तो अब आप समझ गए होंगे कि मैकेनिक्स का मतलब किसी भी बॉडी पे अगर आप ऐसे फोर्स का एनालिसिस कर लो तो इसको आप क्या कहते हो? मैकेनिक्स। क्या कहते हो? मैकेनिक्स। तो अब आप ऑब्जर्व करिए, फ्लूइड का मतलब लिक्विड, गैसेस, Mechanics का मतलब क्या होता है? फोर्सेस। तो आपने जब फर्स्ट ईयर में मैकेनिक्स सब्जेक्ट में क्या किया है, ऐसे बॉडीज पे फोर्सेस दिखाए, तो वो बॉडीज कौन से थे बेटा? वो सॉलिड थे बेटा। वो कौन से थे? सॉलिड। पर अब आप सब्जेक्ट कौन सा पढ़ रहे हो? Fluid mechanics. तो आपको बस मैकेनिक्स का मतलब फोर्स और किस पे दिखाना है? फ्लूइड पे। तो इसीलिए इस सब्जेक्ट का नाम पड़ गया Fluid Mechanics. क्या मतलब आपको बस क्या करना है? फोर्स ही दिखाने हैं। जो आपने मैकेनिक्स में पढ़ा है वही करना है, फोर्स ही दिखाने हैं। बस आपको किस पे दिखाने हैं? फ्लूइड पे दिखाने हैं। तो उस सब्जेक्ट का नाम गिर गया Fluid Mechanics. एक्चुअली जो आपने पहले सेमेस्टर में सब्जेक्ट पढ़ा उसका नाम होना चाहिए सॉलिड मैकेनिक्स, पर आपको कहा जाता है engineering Mechanics, पर वो होना चाहिए सॉलिड मैकेनिक्स, क्योंकि आप फोर्सेस कहां दिखाते हो? सॉलिड में, और यहां पे आप फोर्सेस कहां दिखाते हो? फ्लूइड पे। इसीलिए इस सब्जेक्ट का नाम क्या गिर गया? Fluid Mechanics. समझ में आ गया बेटा? तो चलिए अब हम इतना मिटाते हैं और इसका डेफिनेशन काफी आसानी से लिख लेते हैं। तो चलिए बताइए what is fluid? Fluid का मतलब the substance which can flow, जो बहता है वो पानी है। मैकेनिक्स का मतलब क्या होता है? फोर्स। तो यही फोर्सेस अब आपको कहां दिखाने हैं? फ्लूइड पे। तो एक बात याद रखिए, जब भी आप किसी भी सब्जेक्ट का, अरे मैं आपको ऐसा मंत्र दे रहा हूं बेटा कि आपको रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं है, है ना? तो आप रट्टा मत मारिए, आप बस डेफिनेशन बनाइए पेपर में, फील करिए बस मैकेनिक्स का मतलब फोर्स है, किस पे दिखाना है? फ्लूइड पे। अब इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करिए। एक बात याद रखिए, आप किसी भी सब्जेक्ट में आपके engineering Diploma लाइफ में कभी भी जब आप सब्जेक्ट का डेफिनेशन लिखते हो तो ब्रांच किसका होता है? साइंस का। तो आप क्या कहोगे? Fluid Mechanics किसका ब्रांच है? It is the branch of science, it is the branch of science, जिसमें आप फोर्सेस दिखाओगे, किस पे दिखाओगे? फ्लूइड पे। तो उस सब्जेक्ट का नाम क्या हो जाएगा? Fluid Mechanics. तो आप लिखिए इंग्लिश में, क्या लिखोगे आप? It is the branch of science जो कि क्या दिखाता है? फोर्सेस दिखाता है। किस पर? It is the branch of science that deals with forces, that deals with forces. और फोर्सेस आपको किसके ऊपर दिखाने हैं? फ्लूइड के ऊपर। That deals with forces Acting on fluid. तो ये क्या हो गया आपका Fluid Mechanics. तो बस आपको फोर्सेस दिखाने फ्लूइड पे, वो हो गया आपका Fluid Mechanics. तो चलिए आप इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करके ये डेफिनेशन आप अच्छे से नोट कर लीजिए। और बेटा अब बढ़ते हैं हम आगे। अब देखिए, जब आपने मैकेनिक्स सब्जेक्ट पढ़ा होगा, इतना तो आपको पता होगा कि मैकेनिक्स जो है वो दो टुकड़े में होता है। जैसे कि बड़ा सिंपल है, अगर आपको नहीं भी पता होगा कोई दिक्कत नहीं, मैं बताता हूँ। मैकेनिक्स सब्जेक्ट में मुझे एक बात बताइए, आप फोर्सेस दिखाते हो, किसके ऊपर दिखाते हो? बॉडीज के ऊपर। तो जस्ट एक सोचिए आप, अभी मैंने आपको यहाँ पे थोड़ी देर पहले एक एग्जाम्पल लिया था, तो वो बॉडी रेस्ट में था क्या मोशन में था? मैंने आप ही का एग्जाम्पल दिया था। तो अभी आप रेस्ट में हो क्या मोशन में हो? डेफिनेटली आप वीडियो देख रहे हो तो डेफिनेटली आप कहाँ पे हो? रेस्ट में हो। पर ऐसा जरूरी है कि बेटा आप हमेशा रेस्ट में ही होते हो? आप मोशन में नहीं होते हो क्या? आपका कार है, बाइक है, आप उस पर बैठते हो तो बॉडी रेस्ट में भी हो सकती है या फिर किसमें हो सकती है? मोशन में। यानी फोर्सेस आप बॉडी के रेस्ट में भी दिखा सकते हो या फिर मोशन में दिखा सकते हो। यानी फोर्सेस दिखाने बॉडी पे, कंडीशन रेस्ट भी हो सकती है या फिर मोशन भी हो सकती है। यानी कितने पार्ट हो रहे हैं? दो। इसीलिए याद रखिए मैकेनिक्स कभी भी दो पार्ट में डिवाइड होता है। एक होता है स्टैटिक्स जो कि होता है रेस्ट, यानी जो कंडीशन अभी आपकी है, अभी आप रेस्ट पे हो, और वही अगर आप बाइक पे मूव हो रहे हो तो वो कौन सा हो गया? मोशन। तो मोशन को कहते हैं डायनामिक्स। क्या कहते हैं? डायनामिक्स। रेस्ट पे है तो क्या कहते हैं? स्टैटिक्स। मोशन में है तो क्या कहते हैं? डायनामिक्स। तो मैकेनिक्स के दो पार्ट होंगे, एक होगा स्टैटिक्स, एक होगा डायनामिक्स। और बस एक वर्ड में याद रखिए, डेफिनेशन ऐसी बनानी है आपको, it is the branch of science. पर जब आप ये पढ़ोगे तो ये तो ब्रांच, ये मैकेनिक्स के टाइप है, तो यहाँ पे बस आपको एक चेंज करना है, it is the branch of mechanics, है ना। स्टैटिक्स में बस आप एक वर्ड में याद रखिए, रटिए मत बेटा, रटिए मत। तो आपको बस याद रखना है स्टैटिक्स का मतलब क्या होगा, रेस्ट, और डायनामिक्स का मतलब क्या होगा, मोशन। डायनामिक्स का मतलब क्या होगा, मोशन। ओके, तो अब देखिए, अब आप, अब आप सब्जेक्ट कौन सा पढ़ रहे हो बेटा, Fluid Mechanics. सब्जेक्ट कौन सा पढ़ रहे हो आप, Fluid Mechanics. तो इसी स्टैटिक्स और डायनामिक्स के सामने सिर्फ एक फ्लूइड वर्ड डाल दीजिए। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, फोर्सेस ही देखना है, बस फ्लूइड पे देखना है। तो इसके सामने सिर्फ आप दो वर्ड डाल दीजिए, वो हो गए आपके ये दो टाइप। तो इसके हो जाएंगे दो पार्ट, एक होगा स्टैटिक्स जिसको हम कहेंगे फ्लूइड स्टैटिक्स, और एक होगा फ्लूइड डायनामिक्स।
और ये आपको अब मीनिंग पता है तो डेफिनेशन बनाने की कोशिश करिए। स्टैटिक्स का मतलब क्या होता है? रेस्ट। और डायनामिक्स का मतलब क्या होता है? मोशन। अब हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ देखते हैं फ्लूइड स्टैटिक्स और फ्लूइड डायनामिक्स क्या होता है, क्योंकि यही सिलेबस है, आपको आगे के चैप्टर ऐसे ही पढ़ने हैं, fluid statics and fluid dynamics करके। तो चलिए पहले हम डेफिनेशन लिख लेते हैं इसके, एक बार हमारे डेफिनेशन लिखकर हो गए, फिर हम देखेंगे आगे। तो चलिए ये तो डेफिनेशन आपने नोट कर लिया, इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं और इसको हम एक काम करते हैं, इसको ले लेते हैं इधर। चलिए, तो फ्लूइड स्टैटिक्स का मतलब क्या है? मुझे एक बात बताइए, फ्लूइड स्टैटिक्स किसकी ब्रांच है? Fluid Mechanics की। तो बस आपको क्या लिखना है, फ्लूइड स्टैटिक्स मैकेनिक्स का पार्ट है, तो किससे डील करेगा बेटा? फोर्सेस से। किससे डील करेगा? फोर्सेस से। तो fluid statics is the branch of what? Mechanics. किसका ब्रांच है? मैकेनिक्स का, जो कि किससे डील करता है? डेफिनेटली मैकेनिक्स का पार्ट है, तो फोर्सेस से, that deals forces. और ये फोर्सेस आपको कहां लगाने हैं बेटा? तो फ्लूइड स्टैटिक्स का मतलब जो फ्लूइड कहां पे होगा? रेस्ट पे। तो that deals with forces on fluid at rest. तो चलिए पहले इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं। तो ऐसे कौन से एप्लीकेशन है बेटा प्रैक्टिकली जहां आप फोर्सेस दिखाते हो फ्लूइड पे जो कि रेस्ट में है। तो जैसे कि आप एक काम करिए, आप फटाक से जस्ट सोचिए, आपके जो घर पे टैंक लगे हैं, आपके घर पे ऊपर टैंक लगे ना बेटा, मम्मी पापा आपको कितने बार कहते हैं बटन चालू कर टैंक भरना है। तो आप एक काम करिए, जो आपके घर पे टैंक पड़े हैं बेटा, वहां सोचिए वहां जो पानी भरा है वो रेस्ट में है क्या मोशन में? डेफिनेटली सर, कहाँ है? रेस्ट में है। कहाँ है? रेस्ट में। तो वो किसका एप्लीकेशन हो गया बेटा? फ्लूइड स्टैटिक्स का। किसका एप्लीकेशन हो गया? फ्लूइड स्टैटिक्स का। आप बड़े-बड़े समंदर को देखते हो, वो रेस्ट पे होते हैं, अगर टाइड्स नहीं है तो, तो वो भी किसका एप्लीकेशन हो गया? फ्लूइड स्टैटिक्स का। तो याद रखिए जो आपके फ्ल-, ये होते हैं, आपके वाटर टैंक्स होते हैं ऊपर, रिवर्स होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, these are an example of what? These are the example of fluid at static. अब आप देखते हैं दूसरे डेफिनेशन का। तो चलिए मुझे एक बात बताइए, डेफिनेशन तो पूरा यही होगा बेटा, बस एक वर्ड बदलिए। क्या बदलना है यहाँ? मोशन। क्या बदलना है? मोशन। तो देखिए इसका डेफिनेशन क्या होगा, fluid dynamics is the branch of mechanics. Definitely mechanics का ही ब्रांच है। That deals with forces. Mechanics है तो फोर्सेस होंगे ही। सिर्फ किसमें लिखना है? ऑन फ्लूइड एट रेस्ट लिखना है क्या एट मोशन लिखना है? एट मोशन। क्या लिखना है आपको? At motion. तो मैं इतनी उम्मीद करता हूं बेटा कि इतना आप बस आप एक काम करिए, फ्लूइड डायनामिक्स यहां पे डायनामिक्स करिए, ब्रांच ऑफ मैकेनिक्स करिए, दैट डील्स विद फोर्सेस करिए, सिर्फ यहाँ पे जो आपने रेस्ट लिखा वो आप क्या लिख दीजिए, मोशन। तो वो डेफिनेशन आपका किसका बन जाएगा, फ्लूइड डायनामिक्स का। अब मुझे एक बात बताइए, आप प्रैक्टिकली सोचिए, मैं कहता हूं मजे उड़ाइए, Fluid Mechanics को फील करिए। तो आप सोचो ऐसा कहाँ एप्लीकेशन है जहां पे जो आपका लिक्विड होता है वो मोशन में होता है और उसके ऊपर आप क्या दिखाते हो, फोर्सेस दिखाते हो। तो जस्ट सोचिए, आपके सभी के घर पे म्युनिसिपैलिटी का पानी आता है, आता है क्या नहीं आता है? हफ्ते में, हाँ ये दिक्कत होंगे कि हफ्ते में सर बहुत कम दिन आता है, पर आता तो है ना बेटा। अब वो जो पानी है वो रेस्ट में है क्या मोशन में है? मोशन में है, तो वो किसका एप्लीकेशन हो गया, that is a fluid dynamics. यानी अगर आप किसी भी पाइप का फ्लो का अगर आप फोर्स एनालिसिस करते हो तो वो किसमें आ जाएगा, फ्लूइड डायनामिक्स में। अब काफी स्टूडेंट्स क्या होते हैं बेटा, जब आप कोई भी सब्जेक्ट को ऐसे फील करके प्रैक्टिकली अप्लाई करते हो तो आपको क्वेश्चन पेपर में कॉन्फिडेंस आता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ दो एग्जाम्पल से आप इतना तो समझ गए होंगे। अगर आप पेपर में ऐसा कोई क्वेश्चन देखते हो, एक टैंक है जिसमें फ्लूइड रखा है, आप इतना तो मेरे लेक्चर से देख के बता सकते हो सर एक टैंक में अगर फ्लूइड रखा है तो डेफिनेटली ये रेस्ट में होगा सर। अब टैंक तो कोई भागेगा नहीं, टैंक है इसके नीचे चक्के थोड़ी लगाए बेटा, इधर उधर भाग जाएगा, तो वो तो रेस्ट पे होगा। तो अगर वो रेस्ट पे होगा तो वो किसका टॉपिक है, फ्लूइड स्टैटिक्स का। और वही बेटा अगर आप कभी ऐसा कोई क्वेश्चन करते हो, आपको ऐसे पाइप दिखाया है, ऐसे कोई आपको पाइप दिखाया है, टेपरिंग पाइप है, डायमीटर उसका कम हो रहा है और इसमें से लिक्विड फ्लो हो रहा है। अब ये अगर फ्लो हो रहा है तो ये टॉपिक किसका हो गया बेटा, तो ये हो गया किसका टॉपिक, डायनामिक्स का। समझ में आ गया बेटा? तो ये होते हैं Fluid Mechanics के दो पार्ट, एक होता है फ्लूइड स्टैटिक्स और एक होता है फ्लूइड डायनामिक्स। समझ में आ गया बेटा? तो इसी नोट पे कि आपको ये लेक्चर अच्छे से समझाऊंगा और जो मैंने स्टार्ट में वादा किया था, बस आप एक काम करिए, मैंने आपको वीडियो में जितनी भी चीजें बताई आप एक बार ट्राई करके देखिए, तब आपको एफएम में काफी मजा आएगा। जैसे कि अभी आप पानी डाल के देखिए, उसको डिफॉर्म करके देखिए, अपने ऊपर से जो एयर जा रही है उसको भी एफएम फ्लूइड समझिए। ओके, आप हाथ में तेल लीजिए, इसको आप फील करिए, आपके घर के टैंक को देखिए, वो स्टैटिक्स होता है, डायनामिक्स देखिए। जब आप ये फील करोगे बेटा तो आपको काफी ये सब्जेक्ट में मजा आता है। तो इसी नोट पे मैं ये लेक्चर को कंक्लूड करता हूं।